Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज बनाएँगे ऐसा नाश्ता जिसे 10 मिनट में बनाकर तैयार कर लेंगे और काफ़ी टेस्टी होगा और साथ में बहुत ही हेल्दी होगा। इस नाश्ते को हम बहुत ही कम तेल में बनाकर तैयार करेंगे, जो खाने में टेस्टी तो है ही, साथ में हेल्दी भी है और बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। तो इसके लिए मैंने ले लिया है एक कप सूजी। आपके पास जो भी सूजी हो, मोटी वाली या पतली वाली आप ले सकते हैं। और एक कप से थोड़ा सा कम मैंने बेसन लिया है और उसी कप से मैंने एक कप ले लिया है दही और उसी कप से मैंने एक कप पानी डाला है पहले। अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। दोस्तों, अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगेगी तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा दोस्तों, अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करिएगा। तो हमारा घोल बनकर तैयार है। अब हम इसे करीब 10 मिनट के लिए साइड में रख देंगे ताकि ये सूजी अच्छे से फूल जाए। 10 मिनट के बाद आप देख सकते हैं ये काफ़ी गाढ़ा हो चुका है और फूल भी गया है। तो इस तरह से कुछ गाढ़ा हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे कुछ सब्जियाँ, जिसमें मैंने एक कप कद्दू कस किया हुआ लिया है लौकी, एक बारी काट कर प्याज लिया है, एक बारी कटा हुआ टमाटर, थोड़ी सी हरी मिर्च डालेंगे इसमें, हरा धनिया डालना है। साथ में मैंने इसमें दो चम्मच के करीब तिल लिया है और एक चम्मच के करीब जीरा डाला है इसमें। काली मिर्च का पाउडर मैंने डाला है इसमें आधा चम्मच के करीब। बस हमें इतना ही मसाला में इसे बनाना है, फिर भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होता है। तो आप एक बार इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई करिएगा। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है। पहले हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे, बाद में अगर पानी की ज़रूरत होगी तो थोड़ा सा हम इसमें ऐड करेंगे। क्योंकि मैंने इसमें लौकी डाला था इसलिए मैंने पानी पहले नहीं डाला था, क्योंकि लौकी में पहले से ही पानी होता है। तो मैंने अब इसमें डाल दिया है स्वाद के अनुसार नमक और एक चौथाई चम्मच मैंने इसमें बेकिंग सोडा डाला है। आधा कप के करीब पानी मैंने इसमें और अभी डाल दिया है और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। तो हमारा बैटर बनकर तैयार है। तो चलिए गैस के तरफ पैन रख दिया है मैंने, एक चम्मच इसमें मैंने तेल डाला है। अब हम इसमें थोड़ी सी राई डाल देंगे, थोड़ा सा तिल डालेंगे इसमें और कुछ करी के पत्ते डाल देंगे। अब मैंने घोल डाला है, कल करीब एक चम्मच के करीब डाला है बड़े चम्मच से, और इसे हम ढक देंगे और इसे लो फ्लेम पर हम पकने देंगे। आप इसे पलटने में जल्दीबाजी मत करिएगा, ये नहीं तो ख़राब हो सकता है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं नीचे से कितने अच्छे से पका है, इसका कलर आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा लग रहा है। तो हम इसी तरह से इसे धीमी आंच पर सेकते सेकते ही इसे पकाना है।
इस तरह से हमें पका लेना है। तो हमारा एक नाश्ता बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं ये कितना टेस्टी लग रहा है। तो इसी तरह से हम सारे नाश्ते को बना लेंगे। आप चाहें तो इसे सुबह सुबह ना बच्चों को टिफ़िन के लिए भी दे सकते हैं। सारी तैयारी आप रात में करके रख लें और सुबह फटाफट से बनाकर बच्चों को दे सकते हैं। बच्चे काफ़ी पसंद करते हैं इसे और ये टेस्टी के साथ हेल्दी भी है। तो इसी तरह से मैंने सारे नाश्ते बना लिए हैं। तो कैसा लगा आपको आज की रेसिपी कमेंट ज़रूर करिएगा। चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करिएगा। हम अपने चैनल पे इसी तरह की आसान आसान सी रेसिपी लेकर आते रहते हैं। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में कुछ इसी तरह की आसान रेसिपी लेकर। तब तक के लिए बाय बाय।